Welcome back again बेटा। तो कहिए कैसे हो आप सब। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी worksheet number 28, CLASS 8TH mathematics की वर्कशीट है। इसमें हमने पढ़नी है words problem related to cubes. क्या पढ़ना है बेटा? Words problem related to cubes. ध्यान से देखा, देखना बेटा, इसमें एक प्रॉब्लम दी हुई है, उसको प्रॉब्लम को सोल्व करते चलना है हमने। इसने बोला रिया ने एक मैच बॉक्स खरीदा और उसने जैसे ही वो ख़रीदा वो अपनी, प्रिया अपनी दीदी को कहती है, प्रिया दीदी लुक, जो ये शेप है इस मैच बॉक्स की वो कैसी है बेटा? क्यूब। क्यूब कैसे है? उसकी जो लेंथ, विड्थ और हाइट है तीनों की तीनों क्या है? 8 सेंटीमीटर। ठीक है, तो उसकी वॉल्यूम कितनी हो जाएगी बेटा? ए क्यूब, यानी कि तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि 512 क्यूबिक सेंटीमीटर। अब रिया कहती है मेरे को भी मेजर करनी है ये चीज़, तो वो भी मेज़र करती है और वो मेज़र करके प्रिया से पूछती है, प्रिया, प्रिया पूछती है Riya how much is the length, width and height of a match box. वो कहती है कि एक मैच बॉक्स की लेंथ, विड्थ और हाइट कितनी होगी। तो रिया कहती है the width, condition क्या देती है ध्यान से देखना। रिया कहती है दीदी the width, जो विड्थ है एक मैच बॉक्स की वो ट्वाइस है इसकी हाइट के, तो मैंने माना जो ये हाइट है ये आपके पास क्या है एच। फिर उसने बोला और जो लेंथ है वो क्या है, आ, इस ट्वाइस इट्स हाइट एंड तो विड्थ, विड्थ यानी कि बी की वैल्यू आपके पास कितनी है बेटा? ट्वाइस ऑफ एच। ठीक है, उसके बाद उसने बोला जो लेंथ है मैच बॉक्स की वो क्या है? 4 टाइम्स, तो लेंथ की वैल्यू यहाँ से क्या है? 4 H. Clear. After that how you know yourself how much is the length, width and height of this match box, तो कैसे पता करोगे? ठीक है, तो आप ध्यान से देखना अकॉर्डिंग टू this situation. अब इसने पहले बोला Priya told Riya the correct answer, जो बताती है कि करेक्ट आंसर क्या है, हाइट आपके पास 2 है, विड्थ आपके पास 4 है और लेंथ आपके पास 8 है। तो वो आंसर निकला कैसे? क्योंकि जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम हमारे पास कितनी है, ये है 8 इंटू एट इंटू एट। अब ध्यान से देखना बेटा, नंबर ऑफ मैच बॉक्स कितने, यानी कि जो पैकेट है उसके अंदर कितने बॉक्सेस हैं, 8। तो एक ही वॉल्यूम निकालूंगी तो टोटल वॉल्यूम को 8 से डिवाइड कर दूंगी तो कितनी आ गई, 64 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, अब ध्यान से देखना अकॉर्डिंग टू सिचुएशन उसने पहले ही बता दिया, मैंने माना हाइट आपके पास क्या है एच और जो विड्थ है वो आपके पास क्या है टू एच, वो कंडीशन के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। ठीक है, और जो लेंथ है वो आपकी है फोर एच, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अब ध्यान से देखना बेटा, वॉल्यूम होती क्या, वॉल्यूम होती है आपके पास क्यूब की length into breadth into height. क्या होती है, length into breadth into height. तो जब तीनों सिचुएशंस को आप क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, कैसे, एल की वैल्यू क्या थी एच, बी की वैल्यू क्या थी? टू एच और इसकी वैल्यू क्या थी? फोर एच तो आंसर किसके इक्वल आएगा? सिक्सटी फोर के, ठीक है? तो यहाँ से देखो टू फोर ज़ा eight eight h cube is equal to sixty four, ठीक है? अभी एट मल्टीप्लाई में वहाँ जाके डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है? तो डिवाइड में हो जाएगा तो देखो बेटा क्या आएगा, जब मैं इसको डिवाइड करूँगी सिक्सटी फोर को तो मेरे पास आंसर क्या बनेगा, ध्यान से देखना। यहाँ से मेरे पास बनेगा h cube is equal to sixty four by eight, यानी कि एट एट से ट्वेंटी फोर। तो यहाँ से एच क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई, एट, ठीक है? एच क्यूब की वैल्यू कितनी आ गई, एट। मेरे को सिर्फ किसकी वैल्यू चाहिए बेटा, एच की। किसकी वैल्यू मेरे को यहाँ से चाहिए, एच की। तो ध्यान से देखना बेटा, h cube is equal to eight, तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, cube root of eight. Cube root कैसे निकालते हो, पेयर बनाओ, पेयर बना के पेयर से बाहर तीन का पेयर बनेगा, तो यहाँ से कितना आ गया, टू। तो हाइट मेरे पास कितनी आ गई, टू। अब यहाँ से उसने विड्थ की कंडीशन क्या क्या दी थी बेटा, यहाँ के टू एच यानी कि टू इंटू टू यानी कि फोर, और लेंथ की कंडीशन क्या दी थी, फोर इंटू एच यानी कि फोर इंटू टू यानी कि एट। क्लियर? तो ये था आपका करेक्ट आंसर। अब आ जाओ अपने क्वेश्चंस पे। अब उसने बोली if each match box was also in the shape of cuboid, sorry cube, उसने बोला जो हर एक मैच बॉक्स है वो भी किस शेप में बेटा, क्यूब की शेप में, then what would be the length, width and height of the match box. अभी अभी हमने क्या निकाला बेटा, ध्यान से देखना, अभी अभी हमने यहाँ से निकाली है volume of one, volume of one match box कितनी आई है, सिक्सटी फोर सेंटीमीटर क्यूब। अब ध्यान से देखना, उसने बोला है कि उसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट क्या है, इक्वल। तो length is equal to breadth is equal to height, ठीक है। उसको मैंने मान लिया एक्स, कितनी है, एक्स सेंटीमीटर। तो volume of each match box कितनी है बेटा, यहाँ से सिक्सटी फोर, ठीक है। अब वॉल्यूम होती क्या है, क्यूब के अंदर साइड क्यूब यानी कि सिक्सटी फोर, ठीक है। और सिक्सटी फोर किसका क्यूब है बेटा, ध्यान से देखना, सिक्सटी फोर किसका क्यूब है, फोर का, तो it means four का क्यूब लिख सकती हूँ। तो क्यूब क्यूब से जब कंपेयर करोगे तो यहाँ देखो क्यूब क्यूब से क्यूब हट गया एक तरफ से देखूँ तो यहाँ से कितनी आ गई, side is equal to four, ठीक है। It means हर एक जो उसकी लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट है वो कितनी है, फोर सेंटीमीटर, कितनी होगी, फोर सेंटीमीटर, ठीक है। Now move to our second question. अब बेटा इन क्वेश्चंस को साथ के साथ में अपना नोट करते रहना, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, if the length and width of each match box were eight times of its height, ठीक है। हाइट तो आपके पास एच है, लेकिन length is equal to width क्या हो गई, एट टाइम्स ऑफ हाइट, यानी कि एट एच। और वॉल्यूम कितनी होती है आपको पता है, वॉल्यूम कितनी होती है बेटा, लेंथ, लेंथ कितनी आई है एट एच, ठीक है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ब्रेड्थ भी विड्थ भी आपके पास कितनी है एट एच, और इंटू हाइट आपके पास कितनी है एच, वो कितनी है बेटा सिक्सटी फोर, क्योंकि एक ही मैच बॉक्स की बात हो रही है तो एट एट ज़ा sixty four, sixty four h cube is equal to sixty four. So h is equal, h cube is equal to sixty four, यहाँ मल्टीप्लाई में वहाँ जाके डिवाइड में, तो कितना आ जाएगा वन। और आपको पता है बेटा क्यूब रूट ऑफ वन कितना होता है वन, तो यहाँ से हाइट आ गई आपकी वन, ठीक है। And according to given condition length की वैल्यू क्या थी बेटा एट इंटू एच, यानी कि एट इंटू वन यानी कि एट सेंटीमीटर, और जो आपकी विड्थ थी उसकी कंडीशन भी कितनी थी एट इंटू एच, यानी कि eight into one eight centimetre. Clear. तो ये था आपका सेकंड पार्ट, ठीक है। सेकंड पार्ट सबको समझ आ गया। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number third. Question number third क्या कह रहा है, in a packet of the eight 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 into eight centimetre, यानी कि this is the main condition, and then how many match boxes will be come in the, ठीक है। जब भी आपसे ऐसे पूछा जाए कि कितने मैच बॉक्स आएँगे और आपको ऐसे दे रखा हो, तो आप क्या लिखोगे, नंबर ऑफ मैच बॉक्सेस, ठीक है। इसकी वॉल्यूम को उससे क्या कर दो डिवाइड, एट इंटू एट, जो पूरे की है ना बेटा, पूरे की वॉल्यूम को टोटल को डिवाइड कर दो एक की वॉल्यूम से, पूरे की वॉल्यूम को किससे डिवाइड कर दो एक की, तो टू फोर ज़ा टू, टू ज़ा फोर, फोर से फोर कैंसिल आउट, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, तो कितने मैच बॉक्सेस हो जाएँगे सिक्सटी फोर। क्लियर, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number four. Question number four आपका क्या कह रहा है, देखो ध्यान से, इसने बोला in a packet same condition है, how many match boxes will be come in the total volume, जिनकी वॉल्यूम क्या है ये। आप देखो ध्यान से, सेम कंडीशन है, नंबर ऑफ मैच बॉक्सेस आपने निकालने हैं, तो यहाँ पे मैंने अभी अभी आपको बताया, तो क्या लिखोगे यहाँ पे, नंबर ऑफ मैच बॉक्सेस, क्या लिखोगे यहाँ से, नंबर ऑफ मैच बॉक्सेस, तो क्या बताया टोटल, टोटल को किससे डिवाइड कर दो वन से, तो one into one into one, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। कितने आ गया फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। अब देखो कंडीशन आगे इसने बोला is this number equal to the volume of the packet, बिल्कुल यस, जो ये नंबर है अभी अभी आपने स्टार्टिंग में किया था, ये किसके इक्वल है, volume of the packet. Yes this number is equal to volume of the packet, या volume of packet is equal to number of match boxes.
क्लियर? ठीक है, अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव आपका क्या कह रहा है, देखो, according to above situation in the packet of eight into eight, देखो बेटा लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट, इसका मतलब which of the following possibilities of match box dimension can be in the packet. ध्यान देना बेटा, अब ये बॉक्स है, इस बॉक्स की लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आपको क्या दी गिवन है, एट एट। तो क्या आप इससे ज़्यादा लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट के इसके अंदर प्लेस कर सकते हो? नहीं। तो जिसकी कंडीशन एट से ज़्यादा आ जाए, जिसमें लेंथ, ब्रेड्थ या हाइट कोई भी एक चीज़ एट से ज़्यादा आ जाए, तो वो इसमें आप प्लेस नहीं कर सकते। ठीक है, अब देखो ध्यान से, पहली में सारे के सारे सेम में कर सकते हो, ये नहीं कर सकते यहाँ पे क्योंकि थर्टी टू आ गया, थर्टी टू को कहाँ रखोगे? ठीक है, सिक्सटीन नहीं रख सकते तो ये भी नहीं होगा, ये हो जाएगा और ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, लेकिन ये नहीं होगा। ठीक है, और इसका रीज़न अगर आपने देना है तो रीज़न क्या दोगे बेटा, we can't put a thing having height greater than eight because maximum height of this box is eight. Clear? तो बेटा ये था आपका आज की worksheet. I hope it is clear to everyone and if you like it then please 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 like, subscribe and share.